हाईलो दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है इसके लोलज में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको MS Excel के अंदर कुछ ऐसी शॉटकट की बताएंगे जो शायद आप नहीं जानते हैं और ये आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है तो आईए आज कुछ नया हाईलो दोस्तों मैं हूँ गुफरान टाइपिस्ट आप देख रहे हैं स्किल नौलेज दोस्तों एकसल में इतनी ज्यादा शॉटकट की है कि अगर हम एक ही वीडियो में सारी शॉटकट की बताएं तो आप वीडियो को देखते देखते बौर्ट हो जाएंगे दोस्तों हम अपने वीडियो को शॉट में इसलिए बनाते हैं कि आप हमारी वीडियो देखने में बोर नहों और जो कुछ हम बताएं वो आपके समझ में भी आ जाएंगे तो दोस्तों इस वीडियो को इन्ट तक जरूर देखिए क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत करने के बाद अब देखिए जब आप कोई भी रो को डिलीट करते होंगे तो माउस से सलेक्ट करने के बाद राइट किलिक करते होंगे और इस तरह से डिलीट करते होंगे लेकिन दोस्तों माउस का यूज ना करते हुए देखिए जैसे हमको ये वाली रो जिसमें छे नंब ले आईए फिर shift plus space bar यानि की shift के साथ space दबाईए तो आपकी ये वाली row select हो जाएगी फिर इसको delete करने के लिए control plus minus दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि ये plus minus क्या है इसलिए देखिए control plus minus मतलब control के साथ minus का use करके आप इस row को delete कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पे दो तीन चीज़ें और जान लीजिए अगर आप row को select नहीं करेंगे और ऐसे ही control के साथ minus का use करेंगे तो आपके सामने ये option आएगा और जब आप enter कर देंगे तो सिर्फ और सिर्फ एक cell delete हो जाएगी जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों अब आगे देखिए जैसे हमको ये 6 नंबर वाली row के ओपर एक row और add करना है मतलब एक row और बढ़ाना है तो same वैसे ही shift के साथ space दबा कर row को select कर लीजिए और control प्लस प्लस दोस्तों यहाँ पर आपको प्लस वाली problem आ सकती है क्योंकि keyboard में प्लस के दो बटन होते हैं एक back space के पास और एक numeric key के दाहिनी तरफ तो अगर आप back space के पास वाला प्लस यूज़ करना चाहेंगे तो row को बढ़ाने के लिए control प्लस shift प्लस प्लस यानि कि control प्लस shift के साथ back space के पास वाला प्लस से आप row को बढ़ा सकते हैं और अगर numeric key के दाहिनी तरफ वाला प्लस का यूज़ करेंगे तो सिर्फ control के साथ प्लस दबा दीजिए तब भी आपकी row प्लस हो जाएगी मतलब बढ़ जाएगी दोस्तों अगर आप पूरी row को select नहीं करेंगे और ऐसे ही control के साथ प्लस दबाएंगे तो आपकी सिर्फ एक cell बढ़ जाएगी जैसा कि आपके सामने है दोस्तों इतनी बात आपके समझ में आ गई होगी तो आगे चलिए अगर आपको कोई कालम वाली पूरी लाइन बढ़ाना है तो control के साथ space बार का यूज़ करिए दोस्तों control प्लस इस पेस से देखिए ये वाला कालम select हो गया अब जैसा कि हमने अभी आपको बताया control प्लस और control माइनस तो दोस्तों control प्लस से आप अपने कालम को और बढ़ा सकते हैं जितनी बार control प्लस दबाते रहेंगे आपका कालम बता रहेगा और delete करने के लिए control के साथ minus दोस्तों control के साथ minus दवाते रहेंगे तो देखिए हमारे column delete होते जा रहे हैं इसी तरह आप official work में ये shortcut का use कर सकते हैं इससे आपको काफी हद तक आसानी होगी दोस्तों अगर आप और शॉर्टकट की जानना चाहते हैं तो हमारे यूटूब चैनल स्किल नॉलेज को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा जिससे की आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो देख सकें तो दोस्तों अगली वीडियो में नई शॉर्टकट की के साथ फिर मिलते हैं थैंक यू